नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आज का यह वीडियो पब्लिश वीडियो है, जिसमें हम लोग परीक्षा गुरु उपन्यास की बात करेंगे, जो कि यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में है, जबकि UPHESC के पाठ्यक्रम में नदी के द्वीप उपन्यास है, वह लोगों को दिया गया। उपन्यास विधा की इकाई कल समाप्त हो जाएगी, परसों से कहानी विधा प्रारंभ होगी। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कई बार इस उपन्यास को पढ़ चुके हैं, उपन्यास के बारे में जानते हैं और एक दो मिनट का वीडियो देखते हैं और उसके बाद में कहते हैं कि ये तो पढ़ा हुआ है। ओवर कॉन्फिडेंस कभी भी नहीं होना है, चीज़ों को समझते चलना है। आपने परीक्षा गुरु उपन्यास पढ़ा, क्या आपको पता है कि इस उपन्यास में परीक्षा किसकी होती है? क्या आपको पता है कि इसमें गुरु कौन है? यह एकमात्र ऐसा उपन्यास है जिसमें एक भी महिला पात्र का नाम नहीं है, एक भी महिला पात्र का नाम नहीं है। संसारी वार्ता इसे अगर कहा गया है लाला श्रीनिवास के द्वारा, तो किसके कथन के आधार पर संसारी वार्ता कहा गया? इस उपन्यास में पत्र कौन सा पात्र है जो पत्रकार है? इस उपन्यास में कौन सा पात्र है जो वकील है? इस उपन्यास में कौन सा पात्र है जो रेलवे में नौकरी करता है? इसमें जो 41 प्रकरण है, 41 प्रकरण में जो हर प्रकरण एक पंक्ति से प्रारंभ होती है, सबसे अधिक पंक्तियां इस पूरे उपन्यास में किससे ली गई हैं? मुख्य पात्र के रूप में जो लाला मदन मोहन है, लाला मदन मोहन के कितने वर्षों की कथा इस उपन्यास में है? लाला मदन मोहन का ससुराल कहाँ है? तो ये सारी चीजें हो सकता है कि कुछ लोगों को ना पता हो, जिनको नहीं पता है वो अंत तक वीडियो जरूर देखें। देखिए, भाषा ज्ञान विद्या नहीं, विद्या का दरवाजा है। जो भाषा होती है, चाहे वो जो भी भाषा हो, भाषा ज्ञान विद्या नहीं है, बल्कि विद्या का दरवाजा है भाषा। यह इसी उपन्यास में कहा गया है। किसने कहा है, क्या आपको पता है? अगर नहीं पता है तो जरूर अंत तक देखें, चीजों को समझते चलें। एक एक करके यहाँ पर सारी चीजें समझाई जाएंगी, सारी चीजें बताई जाएंगी। शायद एक बार मैंने गलती से इसमें महिला पात्र में कामनी और प्रियंवदा का जिक्र कर दिया था, वो गलत है, इसीलिए उस वीडियो को रिमूव कर दिया गया, वीडियो हटा दिया गया। और पूरा उपन्यास जो आपके पाठ्यक्रम में लगे हैं मूल किताब से ही पढ़ाया जाता है, लेकिन उस समय मैंने शायद ध्यान नहीं दिया होगा या जो भी कारण रहा हो, तो उस चीज़ को मैं खुद एक्सेप्ट करता हूँ जहाँ पर कोई ऐसी चीज़ें हैं, क्योंकि सारी चीज़ें जितनी भी दी जाती हैं सब मूल किताब से ही दी, दी जाती हैं। तो ये एकमात्र ऐसा उपन्यास है जिसमें एक भी महिला पात्र का नाम नहीं है। हाँ, महिला पात्र का जिक्र जरूर आया है। लाला ब्रज की, लाला मदन मोहन की पत्नी का जिक्र आया है। जब लाला मदन मोहन को उनके जमीन की जब पूरी नालिश होती है, उनको जेल हो जाता है, एक रात के लिए जब वो बंद होते हैं तो उनकी पत्नी मेरठ से आती हैं, वहां पर जिक्र है एक जगह पर। दूसरी जगह पर लाला मदन मोहन की पत्नी का वहां पर जिक्र है जब उनके दोनों बच्चों को लेकर एक बूढ़ी औरत लाला ब्रजकिशोर के पास जाती है, लेकिन ना उस बूढ़ी औरत का ही नाम है और ना ही लाला मदन मोहन की पत्नी का नाम है। तो किसी भी महिला पात्र के नाम का उल्लेख नहीं किया गया है। वैसे कल उपन्यास विधा पूरा हो जाएगा और परसों से कहानी विधा से नया बैच शुरू होगा, क्योंकि हमारे यहाँ हर यूनिट से नया बैच शुरू होता है। तो जो लोग यहाँ से जुड़ेंगे वो कहानी पढ़ेंगे, कहानी के बाद में नाटक होगा, निबंध होगा, अन्य विधा होगी, फिर भाषा होगा। हम लोग एक पर आ जाएंगे और जैसे ही कहानी पर पहुंचेंगे आपका सिलेबस कंप्लीट होगा और फिर आगे बढ़ते जाएंगे तो आपका रिवीजन होता जाएगा। तो ये साइक्लिक क्रम चलता रहता है। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं कि नया बैच आपका जो पर, परसों से शुरू हो रहा है आप भी वहां से जुड़ें, तो आप इस नंबर को लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसी पर आप फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके सारी जानकारी ले सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो लेक्चर को। यह वीडियो लेक्चर पब्लिश है, चाहे वो हमारे पेड मेंबर्स हों और चाहे पेड मेंबर्स ना हो, सभी के लिए है। लाला श्रीनिवास दास, जिनका जन्म 1850 में हुआ, उनका मृत्यु 1907 में हुआ। इनका उपन्यास परीक्षा गुरु, जिसका प्रकाशन अठारह में हुआ। लाला श्रीनिवास दास के जो नाटक हैं वो तत्व संवरण है, संयोगिता स्वयंवर है, प्रहलाद चरित है, रणधीर रणधीर प्रेम रणधीर और प्रेम मोहिनी है। इनका जो निबंध है भारत खंड की समृद्धि सदाचरण, ये लाला श्रीनिवास दास का निबंध है। परीक्षा गुरु उपन्यास को हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास किसने माना? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना। यह भी परीक्षा में यहीं से प्रश्न बनना शुरू हो जाता है। इसकी भूमिका में इसे अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक कहा गया है। जब आप लाला श्रीनिवास दास के इस परीक्षा गुरु को पढ़ेंगे तो भूमिका में आप देखेंगे जहां पर लाला श्रीनिवास दास ने कहा है कि अब तक नागरी और उर्दू भाषा में अनेक तरह की अच्छी अच्छी पुस्तकें तैयार हो चुकी हैं, लेकिन मेरे जान से इस रीति से कोई नहीं लिखी गई, इसलिए अपनी भाषा में यह नई चाल की पुस्तक होगी। इस उपन्यास को जो संसारी वार्ता कहा गया, वह संसारी वार्ता लाला ब्रज किशोर के कथन के आधार पर कहा गया है।
भूमिका में यह भी बताया गया लाला श्रीनिवास दास के द्वारा कि आखिर इस किताब को लिखने में हमने किसकी किसकी मदद ली है, तो उन्होंने भूमिका में लिखा कि इस पुस्तक को रचने में मुझको महाभारत आदि, संस्कृत, गुलिस्ता वगैरह फारसी, Spectator Lord Bacon, Goldsmith, William Cowper आदि के पुराने लेखों और स्त्री बोध आदि के वर्तमान रिसालों से बड़ी सहायता मिली। इस उपन्यास में दिल्ली के कल्पित रईस लाला मदन मोहन कुसंग के कारण दिखावे से सारा धन बर्बाद करते हैं और अंत में अच्छे संग से सुधर जाते हैं। जहां तक परीक्षा गुरु की बात है तो परीक्षा किसकी हो रही होती है, अगर हम अप्रत्यक्ष रूप से देखें तो अप्रत्यक्ष रूप से परीक्षा लाला मदन मोहन की हो रही है, जबकि गुरु के रूप में अगर देखें यानी अच्छी सीख कौन दे रहा है तो गुरु के रूप में लाला ब्रजकिशोर हैं जो अच्छी सीख दे रहे हैं। अब आपके मन में यह सवाल आता होगा कि बाकी जितने भी पात्र हैं, अगर आपने पहले पढ़ा होगा, अभी आगे तो हम बात करेंगे, जितने भी पात्र हैं उन पात्रों में सभी लाला मदन मोहन की चापलूसी करते हैं, चाहे वो मास्टर शंभू दयाल हो, चाहे चुन्नी लाल हो, चाहे बैजनाथ हो, चाहे पुरुषोत्तम दास हो, चाहे हरगोविंद हो, सब चापलूसी करते हैं। लेकिन ब्रज किशोर ऐसा क्यों नहीं करते? तो ब्रज किशोर इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि ब्रज किशोर एक गरीब परिवार का था और उसको पढ़ाया लिखाया लाला मदन मोहन के पिता ने, इसलिए वह एक तरीके से अपने भाई के रूप में मानता है लाला मदन मोहन को, और लाला मदन मोहन की इस दशा को देखकर वो उनको समझाता है। वैसे जहां तक गुरु की बात है, जहां तक गुरु की बात है कि गुरु आखिर क्यों कहा गया है, गुरु कहने का क्या मकसद है, क्या कारण है, तो इस उपन्यास में बताया गया है, इस उपन्यास में यह बताया गया है कि गुरु आखिर क्यों कहा गया है। उसमें यह समझाया गया है, पूरी तरीके से ये सारी चीज़ें बताई गई हैं कि जो बात सौ बार समझाने से समझ में नहीं आता है वह एक बार की परीक्षा से भली भांति मन में बैठ जाती है, और इसी वास्ते लोग परीक्षा को गुरु मानते हैं। इस उपन्यास की सबसे अच्छी विशेषता यह है कि इसमें नवजागरण की प्रतिध्वनि सुनाई पड़ती है। अपनी भाषा की उन्नति के साथ नए ढंग की खेती और कल कारखानों की उन्नति पर बल दिया गया है। अंग्रेजों की नकल को निषिद्ध ठहराया गया है। अखबारों की कद्र न करने की निंदा की गई है। अभी क्लास के बाद बात करते हैं आपसे। पुरानी पीढ़ी की कर्मठता को अनुकरणीय बताया गया है। बच्चन सिंह ने परीक्षा गुरु के बारे में बात कहा है कि प्रेमचंद के आदर्शोन्मुख यथार्थ की गंगा की गोमुखी यही है। ये कहा गया है किसके द्वारा? तो बच्चन सिंह ने हिंदी साहित्य के दूसरे इतिहास में कहा है। ये भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है।
संक्षिप्त कथा की अब बात आती है, पूरा आप संक्षिप्त में पहले जान लें कि इसमें कथा क्या दिया गया, कुल इकतालीस प्रकरण में क्या क्या चीजें बताई गई। दिल्ली के एक कल्पित रईस लाला मदन मोहन के पिता भी व्यापारी थे। उन्होंने छोटे से व्यापार से बहुत सा धन कमाया। अपने पुत्र मदन मोहन की शिक्षा के लिए मास्टर शंभू दयाल को रख दिया, लेकिन उन्हें क्या पता था कि भाषा ज्ञान विधा नहीं, ज्ञान विद्या नहीं, विद्या का दरवाजा है। अभी मैंने स्टेटस पर भी ये लगाया हुआ है, हो सकता है कई लोगों ने देखा हो, अगर नहीं देखा तो देख लें। चौबीसवां जो प्रकरण है, चौबीसवां प्रकरण, उस चौबीसवें प्रकरण में कहा गया है, लाला मदन मोहन के पिता कहते हैं कि भाषा ज्ञान विद्या नहीं, विद्या का दरवाजा है। तो वह नहीं जानते थे और उन्होंने मास्टर शंभू दयाल को रखा, लेकिन वह पढ़ लिख नहीं सका और बड़ा होकर उसके संगी साथी उसे बहका बहका कर धन खर्च कराते रहे, मजा करते रहे। लाला ब्रजकिशोर एक गरीब लड़का था जिसको मदन मोहन के पिता ने पढ़ाया लिखाया और वह वकील हो गया। यानी इस पात्र में, इस उपन्यास में वकील कौन है? तो लाला ब्रजकिशोर वकील हैं। लाला ब्रजकिशोर को किसने पढ़ाया लिखाया? तो मदन मोहन के पिता ने पढ़ाया, लेकिन मदन मोहन को इस बात की खबर नहीं थी। मदन मोहन के चुपके चुपके उन्होंने ये किया क्योंकि उनका ये मानना था कि किसी के साथ अगर अच्छा कार्य किया जाए, किसी की अगर सहायता की जाए तो दिखावा नहीं, किसी को दिखाकर नहीं करना चाहिए। ब्रजकिशोर का मुंशी चुन्नीलाल था, ब्रजकिशोर के यहाँ काम करता था, लेकिन लाला ब्रजकिशोर को यह बात नहीं पसंद थी, वकील साहब को यह बात नहीं पसंद थी और उन्होंने चुन्नीलाल को अंततः निकाल दिया और वहां से वो आकर लाला मदन मोहन के यहाँ नौकरी कर लेता है। खैर बाद में चुन्नीलाल के भाई को चुन्नीलाल के भाई को बाद में लाला ब्रजकिशोर अपने यहाँ नौकर रख लेते हैं। चुन्नीलाल के भाई को बाद में ये नौकर अपने यहाँ रख लेते हैं। लाला मदन मोहन को अंग्रेजों की तर्ज पर शौक करने के लिए बढ़ावा देने वालों में चुन्नीलाल, शंभू दयाल, बाबू बैजनाथ, बाबू बैजनाथ, बाबू बैजनाथ जो कि एक रेलवे में नौकरी करते थे, रेलवे में नौकरी करते थे और साथ में पत्रकारिता भी करते थे, पत्रों में, समाचार पत्रों में लिखते भी थे, तो पत्रकार भी थे और रेलवे में नौकरी भी करते थे बाबू बैजनाथ।
पुरुषोत्तम, अहमद हुसैन आदि थे। इन्हीं लोगों के वाहवाही पर लाला मदन मोहन खर्च के परवाह बिना रईसी ठाट बाट में जीने लगे। दरबार लगने लगा, नौकर जो लग जाता वो उसे नहीं हटाया जाता। मिस्टर ब्राइट की दुकान से विदेशी असबाब की खरीदारी उधारी पर हो जाती थी। मिस्टर रसल के साथ पैसा लगाकर नील की खेती पटसन खरीदारी होती थी, लेकिन आय से अधिक खर्च के कारण उधारी बढ़ती गई और अंत में लेनदारों ने मुकदमा कर दिया, जिससे सारे शागिर्द और मित्रों ने साथ छोड़ दिया। अंत समय में लाला मदन मोहन का साथ देने वालों में केवल उनकी पत्नी और लाला ब्रज किशोर थे, जिन्होंने मदन मोहन को जेल से रिहा कराया। इस संपूर्ण उपन्यास में लाला मदन मोहन के जीवन के बचपन से लेकर तीस वर्ष की कथा इसमें दी गई है। लाला मदन मोहन का ससुराल मेरठ में है और इनके साले का नाम था जगजीवन दास। इसमें अब यहीं से आपके लिए प्रश्न बन सकता है कि लाला मदन मोहन के जीवन के कितने वर्षों की कथा इस परीक्षा गुरु उपन्यास में दिखाया गया है? कितने वर्षों की कथा? तो तीस वर्षों की कथा। प्रकरण उनतालीस में आप अगर देखेंगे, प्रकरण उनतालीस है प्रेत भय। प्रेत भय यानी जब वो जेल में बंद रहते हैं, सारे लोग चले जाते हैं, अंधेरा हो जाता है, फिर ये सोचते हैं कि मेरी इज्जत गई, मेरी दौलत गई, मेरा आराम गया, मेरा नाम गया, मैं लज्जा से किसी को मुख नहीं दिखा सकता, किसी से बात नहीं कर सकता, फिर मुझको संसार में जीने से क्या लाभ है? ईश्वर मौत दे तो इस दुख से पीछा छूटे, परंतु अभागे मनुष्य को मौत क्या मांगे से मिल सकती है? हाय, जब मुझको तीस वर्ष, जब मुझको तीस वर्ष की अवस्था में यह संसार ऐसा भयंकर लगता है, तो साठ वर्ष की अवस्था में न जाने मेरी क्या दशा होगी। तो इसमें उनके जीवन के तीस वर्ष की कथा है। संपूर्ण उपन्यास इकतालीस प्रकरणों में है, इकतालीस प्रकरणों में है। प्रत्येक प्रकरण का प्रारंभ किसी न किसी रचना के पद या वाक्य से प्रारंभ होता है। जैसे जो पहला प्रकरण है, वह पहला प्रकरण आप देखेंगे लॉर्ड चेस्टरफील्ड के कथन से होता है। मैंने पूछा भी था आप लोगों से कि चतुर मनुष्य को जितने खर्च में अच्छी प्रतिष्ठा अथवा धन मिल सकता है, मूर्ख को उससे अधिक खर्च में खर्च करने पर भी कुछ नहीं मिलता। कथन किसका है? कई लोगों ने कहा कि परीक्षा गुरु उपन्यास का है, कई लोगों ने कहा लाला श्रीनिवास दास का है, किसी ने कुछ बताया। मैंने कहा यह कथन किसका है यह बताना है, पर यह नहीं पूछा है कि किस उपन्यास का है।
तो यह कथन लॉर्ड चेस्टरफील्ड का है और इन्हीं के कथन से यह उपन्यास प्रारंभ होता है। इसके बाद में अन्य आगे जो प्रकरण हैं उन सब में वृंद के पद हैं। सबसे अधिक किसके पद हैं? तो वृंद के पद लिए गए हैं। हितोपदेश का पद है, हरिवंश का पद है, मनुस्मृति का पद है, वृद्ध प्रजागरे का पद है, कबीर का पद है। तो इस तरीके से सारे पद हैं। किसके किसके पद हैं ये पूरा पीडीएफ तो मैंने आपको भेजा ही है, जिसे आपने देखा होगा। तुलसीदास का भी पद है। अब पात्रों की अगर बात करें तो लाला मदन मोहन दिल्ली के एक कल्पित रईस व्यापारी हैं, अंग्रेजी ठाट बाट के शौकीन हैं, पूर्वजों के परंपरागत मूल्यों को नकारने वाले ये हैं। वहीं मुंशी चुन्नीलाल चतुर व चापलूस व्यक्ति, जो पहले ब्रज किशोर के यहाँ मुंशी और बाद में मदन मोहन के यहाँ मुंशी होते हैं। इनकी पुत्री की शादी होती है, मुंशी चुन्नीलाल के शादी लगी होती है और उसका खर्च चापलूसी के साथ लाला मदन मोहन से मांगते हैं। लेकिन जब अंत समय आता है, पूरी तरीके से आ, मदन मोहन दिवालिया हो चुके होते हैं, उस वक्त मुंशी चुन्नीलाल उनका साथ छोड़ देते हैं। मुंशी चुन्नीलाल साथ छोड़ देते हैं और वह साथ में नहीं रहते हैं। उनका साथ छोड़कर मुंशी चुन्नीलाल भी चले जाते हैं। आगे शंभू दयाल की अगर बात करें तो मास्टर शंभू दयाल मदन मोहन के बचपन में अंग्रेजी पढ़ाने वाले शिक्षक थे और बाद में उसी चापलूसी के कारण मदन मोहन के यहाँ से चापलूसी के कारण मदरसे में उनको नियुक्त कर दिया जाता है मास्टर शंभू दयाल को। और यही प्रारंभ में आप देखेंगे कि लाला मदन मोहन एक अंग्रेजी सौदागर की दुकान में नई नई राशन, नई नई फैशन का अंग्रेजी असबाब देख रहे हैं। साथ में लाला ब्रजकिशोर रहते हैं, मुंशी चुन्नीलाल, मुंशी चुन्नीलाल रहते हैं, मास्टर शंभू दयाल रहते हैं। मुंशी चुन्नीलाल और शंभू दयाल चापलूसी की बात करते हैं, जबकि लाला ब्रजकिशोर उन्हें समझाते हैं, क्योंकि जब सामान लेने की बात आती है तो ब्रजकिशोर कहते हैं कि इसके बिना आप, इसके बिना आपका इस समय कौन सा काम अटक रहा है। तो ये सारी चीज़ों समझाते हैं। कहते हैं खेल तमाशे की चीज़ों से भोले भाले आदमियों का जी ललचाता है और वो सौदागर की सब दुकान को अपने घर ले जाना चाहते हैं, परंतु बुद्धिमान अपनी जरूरी चीज़ों के सिवाय किसी पर दिल नहीं दौड़ाते। तो ये समझाते हैं। जबकि मुंशी चुन्नीलाल हैं, शंभू दयाल हैं, ये लोग चापलूसी करते हैं। कहते हैं शंभू दयाल कि निसंदेह ये कांच आपके कमरे के लायक है और इनके लगने से आपकी शोभा दुगनी हो जाएगी।
लाला ब्रजकिशोर गरीब माता पिता की संतान है। मदन मोहन के पिता ने पढ़ा लिखा कर शिक्षित कराया और ये पेशे से वकील हैं। मिस्टर ब्राइट अंग्रेजी सौदागर हैं। मदन मोहन अंग्रेजी सामान यहीं से खरीदते हैं। लाला मदन मोहन पचास हजार रुपये मिस्टर ब्राइट के बाकी हैं। और अंत में जब हरकिशोर मुकदमा करता है तो मिस्टर ब्राइट भी मुकदमा कर देता है मदन मोहन के खिलाफ पैसे की वसूली के लिए। मिस्टर रसल की बात करें तो यह एक ब्रिटिश व्यापारी है जो नील और पटसन की खरीदारी करता है, मदन मोहन के साथ मिलकर व्यापार करता है। मदन मोहन से पहले रसल का लेन देन राम प्रसाद बनारसी से था। व्यापार में घाटा हो गया। रामप्रसाद बनारसी ने रसल से अपने रुपए लेने के लिए मुकदमा करता है। रसल के कारखाने की नीलामी होने वाली है, इसलिए रुपयों के प्रबंध के लिए लाला मदन मोहन के पास आता है मिस्टर रसल। तो यहाँ पर प्रश्न यह बनता है कि मिस्टर रसल का संबंध मदन या मिस्टर रसल का लेन देन लाला मदन मोहन से पहले किससे था? तो रामप्रसाद बनारसी से था। या मिस्टर रसल का लेन देन किस किस से था? तो लाला मदन मोहन से था और रामप्रसाद बनारसी से भी था। हरगोविंद की बात करें तो ये पंसारी का लड़का है जो लाला मदन मोहन के लिए लखनऊ की प्रसिद्ध टोपियां लाता है। अहमद हुसैन लाला मदन मोहन के लिए इत्र लाता है, अजमेर का प्रसिद्ध इत्र। पंडित पुरुषोत्तम दास ये भी लाला मदन मोहन के पास आते जाते हैं, सभा में बैठे रहते हैं, एक तरीके से आ, हंसी के पात्र हैं। पंडित पुरुषोत्तम दास हंसी के पात्र हैं, हंसी के पात्र हैं पंडित पुरुषोत्तम दास। एक बार की कहानी है, पूरा इसमें दिया हुआ है कि किसी ने पूछा कि पंडित जी तो सारी चीज़ें जानते हैं, सब कुछ बता सकते हैं, तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल बता सकते हैं। उनके पास जो पोथी रखी हुई थी जिसको हम आजकल पैड कहते हैं, वो निकाला और दिया किसी को कि ठीक है लीजिए इस पर लिखिए और फिर हम बता देंगे आपने क्या लिखा है। तो किसी ने लिया और लिख दिया उस पर करेला, और उस पैड पर उन्होंने काजल लगा रखा था जिसको आज हम लोग कार्बन कहते हैं, जिससे जो भी ऊपर लिखा जाता वो नीचे छप जाता था। फिर पैड पैड पंडित पुरुषोत्तम दास ने ले लिया और कहा बहुत गर्व से कि मैं जानता हूँ आपने करेला लिखा है। तो इस तरीके से लोग वाहवाही इनकी करने लगे, फिर कई बातों पर पूछने लगे। तो एकदम हंसी के पात्र के रूप में लाला पुरुषोत्तम दास हैं, वो भी दरबार में आते हैं, बैठे रहते हैं। दरबार क्या कहते हैं, कह सकते हैं, सभा कह सकते हैं। बाबा बैजू बैजनाथ ये ईस्ट इंडिया रेलवे कंपनी में नौकर हैं, ये पत्रकारिता भी करते हैं, पत्रकार भी हैं। मैंने अभी बताया था कि पत्रकार कौन है, वकील कौन है, मदन मोहन के कितने वर्षों की कथा है तो तीस वर्षों के। मदन मोहन का ससुराल कहाँ है तो मेरठ में। किसकी सबसे अधिक पंक्तियां हैं तो वृंद की। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया। संसारी वार्ता किसके कथन पर आधा कहा गया है तो लाला ब्रज किशोर के।
लाला ब्रजकिशोर, लाला हरकिशोर एक छोटा व्यापारी था जो साठन आदि कपड़े यानी सजावटी जो कपड़े थे वो लाला मदन मोहन के यहाँ देता रहता था। हरकिशोर जगजीवन दास मेरठ के रहने वाले हैं, मदन मोहन की पत्नी के भाई हैं। अन्य पात्रों में आगा हसन है जो घोड़े का व्यापारी है। निहाल चंद, निहाल चंद मोदी यह भी व्यापारी है, इस, इसका भी सामान लाला मदन मोहन के यहाँ आता है। हीरा लाल चुन्नी लाल के भाई हैं जिनको बाद में ब्रजकिशोर अपने यहाँ रख लेते हैं। ब्रजकिशोर के दो छोटे भाई हैं, नवल किशोर और जुगल किशोर, जिनके पढ़ाई लिखाई का पूरा इंतजाम लाला ब्रजकिशोर को करना पड़ता है। पिताजी का देहांत हो गया है, दोनों भाइयों की जिम्मेदारी लाला ब्रजकिशोर पर है। उपन्यास का पहला प्रकरण सौदागर की दुकान लॉर्ड चेस्टरफील्ड के कथन से प्रारंभ होता है कि चतुर मनुष्य को जितने खर्च में अच्छी प्रतिष्ठा अथवा धन मिल सकता है, मूर्ख को उससे अधिक खर्च में कुछ नहीं मिलता। वही उपन्यास का अंतिम इकतालीसवां प्रकरण सुख की परमावधि लल्लू लाल की रचना सभा विलास की पंक्ति से प्रारंभ होता है। यह भी मैंने लाइव कक्षा में आप लोगों से पूछा था, याद होगा आप लोगों को, शायद परसों मैंने पूछा था कि जब लग जब लग मन के बीच कुछ स्वार्थ को रस होए और शुद्ध सुधा कैसे पिए परे बोझी मैं तोय। यानी जो अंतिम प्रकरण है, जितने भी प्रकरण दिए गए, प्रकरण में जो पंक्तियां हैं उन पंक्तियों के माध्यम से आप उस प्रकरण की विषय वस्तु को समझ सकते हैं कि जब तक एक जब तक किसी से किसी का स्वार्थ लगा होता है तभी तक लोग साथ होते हैं और स्वार्थ खत्म होते ही पूरी तरीके से साथ छोड़ देते हैं। क्योंकि अंतिम प्रकरण में दिखाया गया है कि लाला मदन मोहन जेल में बंद होते हैं और वहां पर कोई उनके साथ नहीं होता है, वो घबराहट में रहते हैं और वहां पर सिर्फ और सिर्फ अगर कोई है तो वो है लाला ब्रजकिशोर जो इन्हें समझाते हैं। परीक्षा गुरु के समस्त प्रकरण और प्रारंभ की पंक्तियां कौन सी हैं, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्रम से भी पूछा जाता है और परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। तो यहाँ पर सारे इकतालीस प्रकरण मैंने दे रखा है। सौदागर की दुकान पहला प्रकरण है, लॉर्ड चेस्टरफील्ड के कथन से शुरू होता है। अकाल में अधिमास वृंद की पंक्ति से शुरू होता है। जो दूसरा दूसरा प्रकरण है अकाल में अधिमास, अप्रपत के दिनन में खर्च होत अविचार और घर आवत है पाहुनो वणिज न लाभ लगार। तो ये पंक्ति दी गई है।
और इसमें हजरत सादी का कथन भी दिया गया कि दुर्बल तपस्वी से कठिन समय में उसके दुख का हाल ना पूछ और पूछे तो उसके दुख की दवा करना चाहिए। यह हजरत सादी के कथन की बात हुई है। इसमें मुख्य रूप से दिखाया गया रसल के बारे में कि रसल आते हैं और अपनी सारी बात बताते हैं, सारी चीज़ों के बारे में कहते हैं और कहते हैं कि मेरे कारखाने की नालिश होने वाली है और मुझे कुछ रुपयों की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ बताते हैं, राम प्रसाद का उधारी भी बताते हैं। तो ये पूरा बात कहा गया है। तो अप्रपति के दिनन में खर्च होता अभिचार और घर आवत है पाहुनो वड़िज न लाभ लगार। जब अप्रपति के दिन होते हैं तो खर्च में कोई विचार नहीं किया जाता है, पूरी तरीके से खर्च किया जाता है, जो भी आए देते जाइए। तो ये कहा गया कि अगर दिन अच्छे हैं तो फिर कोई नहीं सोचता है, फिर खर्च पे खर्च होता जाता है। कोई पाहुनों, कोई भी मेहमान, कोई भी दरवाजे पर आता है, उसके लिए कोई भी लाग लपेट नहीं होती है, पूरी तरीके से उसकी व्यवस्था की जाती है, जो भी जो मांगता है उसके लिए पहुंचाया जाता है। इसके बाद में तीसरा जो दिया गया है वो है संगति का फल। संगति का फल जिसमें हितोपदेश की पंक्तियां दी गई हैं। हितोपदेश की पंक्तियों से यह शुरू होता है कि जैसी संगति होती है वैसा ही व्यक्ति पर उसका असर होता है। जिसमें लाला हर हरगोविंद जो पंसारी का लड़का है वो टोपी लेकर आता है, वहीं पर पुरुषोत्तम बैठे होते हैं, पूरी सभा लगी होती है। तो यहाँ पर ये सारी बातें हुई हैं। उसका प्रकरण टोपी वाला प्रकरण संगति का फल में है। मित्र मिलाप, मित्र मिलाप जो प्रकरण है वह इन पंक्तियों से प्रारंभ होता है। ऐसे विषयासक्त, भले बुरे की पहचान, सावधानी, सब में हाँ, सब में हाँ जो पंक्ति है, देखिए ये महत्वपूर्ण बहुत ज़्यादा है। सब में हाँ पूछा जा सकता है कि निम्न में से कबीर की कौन सी पंक्ति परीक्षा गुरु उपन्यास में है। तो एक साधे सब सधे सब साधे सब जाएं, और जो गही सींचे मूल को सींचे मूल को फूले फले अघाए। यह प्रकरण आठ में दिया गया है। यह प्रकरण आठ में दिया गया है, जिसमें पत्रकार बैजनाथ की बात की गई है, लाला ब्रजकिशोर हैं, उनकी पूरी जानकारी इसमें दी गई है। प्रकरण नौ है सब सभासद, जिसमें हितोपदेश की पंक्तियों से प्रारंभ होता है। प्रकरण दस है। ऐसे इस तरीके से पूरे के पूरे इकतालीस प्रकरण मैंने आप लोगों को दिया है, पूरे इकतालीस प्रकरण मैंने दिया है। पोप का ये जो कथन है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो प्रकरण तेईस से प्रारंभ होता है कि एक प्रमाणिक मनुष्य परमेश्वर की सर्वोत्कृष्ट रचना है।
तो ये सारी पंक्ति मैंने दी है, ये पूरा का पूरा मैंने आप लोगों को पीडीएफ उपलब्ध करा दिया है, आपके व्हाट्सएप पर आ गया है। सिर्फ और सिर्फ इसमें जो महत्वपूर्ण कथन है उन कथन की बात हम लोग करेंगे कि परीक्षा गुरु उपन्यास के महत्वपूर्ण तथ्य और कथन। मुंशी चुन्नीलाल ने कहा कि हजरत सादी का कथन है कि दुर्बल तपस्वी से कठिन समय में उसके दुख का हाल ना पूछ और पूछे तो उसके दुख की दवा कर। हरगोविंद ने अट्ठारह अट्ठारह रुपये में लखनऊ की टोपियां लाया है। लाला ब्रजकिशोर कहते हैं कि जो मनुष्य ईश्वर का नियम तोड़ेगा उसको अपने पाप का अवश्य दंड मिलेगा। ये किसके द्वारा कहा गया है? तो लाला ब्रजकिशोर के द्वारा कहा गया है। लाला ब्रजकिशोर के द्वारा कहा गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है, ध्यान रखिएगा। ब्रजकिशोर कहते हैं कि हीरा और कोयला दोनों में कार्बन है और उनके बनने की रासायनिक क्रिया भी एक सी है, फिर भी दोनों में अंतर है। एक महत्वपूर्ण कथन यह है कि ब्रजकिशोर को शेक्सपियर के नाटक आथेलो के नायक यागो के समान बताया गया है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है कि परीक्षा गुरु में किस पात्र को शेक्सपियर के नाटक अथेलो के नायक यागो के समान बताया गया है। नायक नहीं बल्कि खलनायक है, नायक नहीं कह सकते उसको, खलनायक है जो यागो है, उसी का अवतार बताया गया है। ब्रजकिशोर कहते हैं कि जिस तरह समुद्र में नौका चलाने वाले केवल समुद्र की गहराई नहीं जान सकते, इसी तरह संसार में साधारण रीति से मिलने भेटने वाले इधर उधर के निरर्थक बातों से कुछ फायदा नहीं उठा सकते हैं। बाहर की सज धज और जाहिर की बनावट से सच्ची सज्जनता का कुछ संबंध नहीं है। वह तो दरिद्री, धनवान और मूर्ख विद्वान का भेदभाव छोड़कर सदा मन की निर्मलता के साथ रहती है और जिस जगह रहती है उसको सदा प्रकाशित करती रहती है। ये लाला ब्रजकिशोर ने कहा है। मास्टर शंभू दयाल कहते हैं, मास्टर शंभू दयाल का कथन है कि मेरे जान से तो मनुष्य जिस बात को मन से चाहता है उसका पूरा होना ही सुख का कारण है और उसमें हर्ज पड़ने ही से दुख होता है। यह मास्टर शंभू दयाल का कथन है। पंडित पुरुषोत्तम दास जो हैं ये कहते हैं कि सूर्य चंद्रमा की तरफ धूल फेंकने वाले अपने ही सिर पर धूल उड़ाते हैं। ये जो कथन कहा गया है ये आप देखेंगे, यह कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रकरण तेरह में कहा गया है, प्रकरण तेरह में यह कथन कहा गया है। ब्रजकिशोर का कहना है कि पापी आ, आप पाप करने से ही होता है, सॉरी पापी आप पाप करने से ही नहीं होता है, बल्कि पापियों की सहायता करने वाले भी पापी होते हैं।
पापियों की उत्तेजना को बढ़ाने वाले भी पापी होते हैं। और पापी एक ही प्रकार के नहीं होते हैं, पापी कई प्रकार के होते हैं। जैसे यहाँ पर उन्होंने ये बताया कि पापियों के बारे में तो कहते हैं पापी कई प्रकार के होते हैं, कोई अपने स्वार्थ से, कोई अपराधी की मित्रता से, कोई औरों की शत्रुता से, कोई अपराधी के संबंधियों की दया से, कोई अपने निज के संबंध से, कोई खुशामद से महान अपराधियों का पक्ष करने वाले बन जाते हैं। लेकिन सब पापी समझे जाते हैं और वह प्रगट में चाहे जैसे धर्मात्मा दयालु कोमल चित्त हो, भीतर से वह भी बहुधा वैसे ही पापी और कुटिल होते हैं। शंभू दयाल जब ब्रज किशोर लाला मदन मोहन को समझाते हैं तो शंभू दयाल कहते हैं कि आप तो स्वतंत्रता की बात करते हैं, जब स्वतंत्रता को आप ऐसा पदार्थ समझते हैं तो आप लाला साहब को इच्छानुसार काम करने से रोक कर क्यों पिंजरे का पंछी बनाना चाहते हैं। ब्रज किशोर का कथन है, और यह कथन जब आएगा, अगर विकल्प में गोदान उपन्यास है तो ज्यादातर लोग गोदान उपन्यास ही लगा बैठेंगे, जो कि गलत है। ब्रजकिशोर ने कहा है कर्जदारी के बारे में कि कर्जदारी में सबसे बड़ा दोष यह है कि जो मनुष्य धर्मात्मा होता है वह भी कर्ज में फंसकर लाचारी से अधर्म की राह चलने लगता है। और जब से कर्ज लेने की इच्छा होती है तभी से लेने वाले को ललचाने और अपनी साहूकारी दिखाने के तरफ तरह तरह की बनावट की जाती है। एक बार कर्ज लिए पीछे कर्ज लेने का चस्का पड़ जाता है और समय पर कर्ज नहीं चुका नहीं चुका सकते, तब लेनदार को धैर्य देने और उसकी दृष्टि में साहूकार दिखने के लिए ज़्यादा ज़्यादा कर्ज में जकड़ा जाता है और लेनदार का कड़ा जो तकाजा होता है वो बढ़ता जाता है। उसके कर्ज चुकाने के लिए व्यक्ति अधर्म करने लगता है, अधर्म में रुचि लेने लगता है। कर्जदार झूठ बोलने से नहीं डरता है और झूठ बोले पीछे उसकी साख नहीं रह जाती है। वो अपने बाल बच्चों के हक में दुश्मन से अधिक बुराई करता है। मित्रों की तरह तरह की जो जो जोखिम होती है, जोखिम होता है, उसमें फंसता जाता है। घड़ी भर के मौज के लिए आप जन्म भर के बंधन में बन जाते हैं और अपनी अनुचित इच्छा को सजीवन करने के लिए आप मर मिटते हैं। तो यह कर्ज के बारे में कहा गया लाला ब्रजकिशोर के बारे में। मुकदमे में लाला ब्रजकिशोर के वकील, लाला मदन मोहन के वकील ब्रजकिशोर होते हैं और निहाल चंद के वकील लतीफ़ हुसैन होते हैं।
लतीफ़ हुसैन, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से इस उपन्यास को आपने देखा कि मात्र 35 मिनट में संक्षिप्त में आपको करा दिया गया, जबकि पूरा का पूरा उपन्यास आप देखेंगे तो लगभग एक सौ छिहत्तर पृष्ठ का है। लेकिन आशा करते हैं कि परीक्षा में आने वाले जो कथन हैं, परीक्षा में जो आने वाले तथ्य हैं, वो अब आपके इस उपन्यास से आने वाले नहीं छूटेंगे। जितनी भी महत्वपूर्ण चीजें थी वो सारी चीजें मैंने करा दी। ये पीडीएफ भी मैंने दे दिया, इकतालीस सारे प्रकरण भी मैंने दे दिया। अब अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करिएगा कि यह आपको कैसा लगा। पूरी की पूरी जानकारी जो दी गई, पूरा जो समझाया गया, समझ में आया या नहीं, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर व्यक्त करिएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिए, ताकि जो भी और भी साहित्य के लोग हैं उन्हें भी इसका लाभ मिल सके। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं, आप भी बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। कल तक उपन्यास और चलेगा, कल लास्ट है और परसों से कहानी विधा शुरू हो जाएगी, कहानी विधा का विकास होगा, फिर आपके पाठ्यक्रम में जो कहानियां लगी हैं वह प्रारंभ की जाएंगी। आशा करते हैं कि आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त करेंगे। हम लोग फिर मिलेंगे ऐसे ही महत्वपूर्ण लेक्चर के साथ फिर किसी दिन पब्लिश वीडियो में।